उत्तर प्रदेश के हाथरस में हुए हादसे पर प्रशासन की कार्रवाई को लेकर Samajwadi party अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार पर निशाना साधा है। सपा अध्यक्ष ने इस मामले में छोटी मोटी गिरफ्तारियों को षड्यंत्र बताया और इन गिरफ्तारियों की न्यायिक जांच की मांग की। सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखे गए एक पत्र को शेयर करते हुए गिरफ्तारियों पर सवाल उठाए। ये चिट्ठी उन्हें हाथरस हादसे में पूछताछ के लिए लाए गए राम लड़त यादव के बेटे अंकित यादव ने लिखी थी, जिसमें अंकित ने दावा किया है कि उसके पिता को घटनास्थल से दो किलोमीटर दूर थे, लेकिन फिर भी पुलिस उसके पिता को ले गई। इस घटना से उनका कोई वास्ता नहीं है। Akhilesh Yadav ने लिखा, उपशासन प्रशासन हाथरस हादसे में अपनी नाकामी छुपाने के लिए छोटी मोटी गिरफ्तारियां दिखाकर सैकड़ों लोगों की मौत से अपनी जिम्मेदारी का पल्ला झाड़ना चाहता है। अगर ऐसा हुआ तो इसका मतलब ये निकलेगा कि इस तरह के आयोजन में हुई शासनिक प्रशासनिक विफलता से किसी ने कोई सबक नहीं लिया और ऐसी दुर्घटनाएं भविष्य में भी दोहराई जाती रहेंगी। उन्होंने कहा, शासन प्रशासन किसी खास मंशा से व्यर्थ में ऐसे लोगों को गिरफ्तार कर रहा है जो मूल आयोजन स्थल से दूर थे और गिरफ्तारी के बाद उनको ही दोषी ठहराए जाने की तैयारी कर रहा है। ये गिरफ्तारियां स्वयं में एक षड्यंत्र हैं। इन गिरफ्तारियों की तुरंत न्यायिक जांच हो, जिससे उत्तर प्रदेश की भाजपा सरकार का खेल जनता के सामने लाया जा सके। अगर भाजपा सरकार ये कहती है कि ऐसे आयोजन से उसका कोई लेना देना नहीं था, तो फिर भाजपा सरकार को सत्ता में रहने का कोई हक नहीं। इस कार्यक्रम में आए अधिकांश गरीब लोग दुखी, शोषित, पीड़ित, वंचित, दमित थे। इस आधार पर इसका मतलब तो ये भी निकलता है कि ऐसे लोगों से भाजपा सरकार का कोई सरोकार नहीं, जबकि सबसे पहले सरकार का ध्यान ऐसे लोगों की तरफ ही जाना चाहिए।